और मेरे साथ में आंटी जी यहां पर मौझूद हैं, बहुत अच्छा एक भजन आपको सुनाएंगे क्या नाम है आंटी जी आपका? मदू भारगाव और आपका? हाँ, इनके ठीक है नाम एक है आपका नाम तो उबा ना? दीपा चतर वेदी चतर वेदी जी चलिए मदू भारगाव आंटी जी एक प्यारा सा सौंग आपको सुनाएंगे भजन है भजन भगवान की वानी का है यह लखनों का हमारी देवी मा का भजन है जो हम सबको सुनाना चाते हैं और भजन से बिलकुल हटकर है यह जिसे आकुल मन की पुकार होती है ऐसा भजन है ओम शिव हरी है नईया फसी मजदार में प्रभुपार तुमी को लगाना पड़ेगा है नईया फसी मजदार में प्रभुपार तुमी को लगाना पड़ेगा जीवन है नईया तुमी हो कि वईया कहां करूं मैं पुकार प्रभु तुमें आना पड़ेगा कहां करूं मैं पुकार प्रभु तुमें आना पड़ेगा जीवन को अब तुमी समालो आज गई मैं हार प्रभु तुमें आना पड़ेगा आज गई मैं हार प्रभु तुमें आना पड़ेगा है नईया फसी मजधार में प्रभु पार तुमी को लगाना पड़ेगा जीवन की यह नाव है बारी दो सत ग्यान पतवा अर प्रभु तुमें आना पड़ेगा राग देश का जल यह गेरा राग देश का जल यह गेरा करमों की गठरी है बारी जीवन हुआ है बार अर प्रभु तुमें आना पड़ेगा है नईया फसी मजदा अर में प्रभु पार तुमी को लगाना पड़ेगा है नई आपसी मजदार में प्रभु पार तुमी को लगाना पड़े भगवान स्री राम चंदर की प्रभु की सरण में पहुंच जाईए प्रभु की सरण में जो आनंद है वो आनंद आपको और कहीं नहीं आएगा प्रभु की सरण में जो आजाता है मन से आकुल मन की पुकार लेकर भगवान जरूर सुनते हैं उसको और यह कार हम जो भगवान की वानी का जंजन तक कोचा रहे हैं जो 25 साल से कर रहे हैं और हमें इसमें आनंद आता है मतलब सब पूछते हम से कि आपको इसमें क्या मिलता है हमको नोटों की गड़ी नहीं मिलती लेकिन भगवान का करपा सरिक्षन आशिरवाद मिलता है क्योंकि ऊपर जाके भगवान को कुछ तो दिखाना है कि हमने कुछ कारे किया है आपका जो आप कहते हो हाँ तो दोस्तो भगवान ईस्वर की सरण में पहुंच जाईए को कि वैसा आनन्द जो आपको भगवान की सरण में मिलेगा वैसा आनन्द और कहीं पर नहीं मिलेगा दोस्तों नमस्कार मैं हूँ विवेक सर्मा आपी का अपना और इस वक्त मैं मौजूद हूँ ग्वालियर का हिर्दैस्तल यानि कि ग्वालियर का दिल महराज बाड़े पर और महराज बाड़े पर है ग्वालियर का नमबर वन रिपेरिंग सेंटर यानि कि सुनिल मोईल रिप मeszित आपको सुनिल्मोईल रिपैरिंग सेंटर पर ताउन हॉल के ज़ेस्ट वगल में टूपी बजार मार्केट थाकुर या सेंटर में इस्तित है सुनिल मॉवाइल रिपैरिंग सेंटर गौलियर सहर का नंबर वन रिपैरिंग सेंटर चलिए अब आपको लेकर चलता हूं सुनिल मॉवाइल रिपैरिंग सेंटर के स्री ठाकुर जी कॉंप्लेक्स में फर्स्ट फ्लोर पर इस्तित है सुनिल mobile repairing center hygienic machine यहां पर available हैं और आपके mobile में कोई भी हाँ परेशा नहीं आ गई है या फिर आपके iPhone में कोई प्रॉब्लम आ गई है तो तुरंत आई है यानि कि तुरंत आपका mobile ठीक करके देंगे सुनिल मोबाइल रेपेरिंग सेंटर पर और दोस्तों आज कल आपके टेंपर बहुत जल तूट जाते हैं या आपके बच्चों के हातों से मोबाइल गिर जाता है और आपके टेंपर तूट जाते है या टेंपर पर कोई आप देखते हैं उंगलियों के निसान आ जाते हैं और फिर बहुत दिनों तक उंगलियों के निसान बने रहते हैं पर काईरा का ये टेंपर बहुत ही सांदा टेंपर आया हुआ है और ये टे सुनिल मोबाइल रेपेरिंग सेंटर और मोबाइल फॉन का ब्यूटी पालर इसको कहा जाता है सुनिल मोबाइल रेपेरिंग सेंटर को